Welcome to dear student. Today I take BSc second year class paper second organic chemistry. जैसा कि मैंने फ़र्स्ट यूनिट स्टार्ट करी थी और उसका ही first lesson alcohol and epoxide का डिस्कशन हम कर रहे थे, जहां मैंने एक्सप्लेन किया था अल्कोहल मोनोहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक, ट्राईहाइड्रिक और पॉलीहाइड्रिक टाइप के हो सकते हैं। इसके अलावा मैंने कुछ अनसेचुरेटेड अल्कोहल जैसे विनाइल अल्कोहल, अलाइल अल्कोहल का का भी डिस्कशन किया था। उसी क्रम में मैंने डाइओल की एक बहुत ही important name reaction pinacol pinacolone rearrangement reaction अपने लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन करी थी। आज हम ट्रायोल के बारे में स्टडी करते हैं। ट्रायोल जैसे कि नाम से ही दिखता है, ट्रायोल एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें three O H group present होते हैं, जैसे कि प्रोपेन वन टू थ्री ट्रायोल एक ट्रायोल का एग्जाम्पल है जिसमें three O H functional group present है। इसी को कॉमनली ग्लिसरॉल कहा जाता, इसी को कॉमनली ग्लिसरॉल कहते हैं। Formation method of glycerol, glycerol बनाने के बहुत सारे केमिकल मेथड्स अवेलेबल हैं। यहाँ हम टू इंपॉर्टेंट मेथड का डिस्कशन करेंगे, जिसमें सबसे पहले प्रोपीन का क्लोरीनेशन जब करते हैं 600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर की प्रेजेंट में, तो अनसेचुरेटेड कार्बन के जस्ट पास वाले कार्बन से हाइड्रोजन का सब्सटीट्यूशन होता है बाय द क्लोरीन और अलाइल क्लोराइड मॉलिक्यूल बनता है। जब इस अलाइल क्लोराइड की रिएक्शन NaOH से करवाते हैं तो Cl and Na in the form of the NaCl remove होता है और अलाइलिक क्लोराइड अलाइलिक अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। इस अलाइलिक अल्कोहल की रिएक्शन जब HOCl से कराई जाती है तो HOCl से कराने पर एक उत्पाद ऐसा बनता है जिसमें two one degree primary OH group present होते हैं और फिर उसका वापस NaOH से रिएक्शन करवाने पर अंत में ट्रायोल बनता है। इस मेथड से ट्रायोल बनाने में काफ़ी स्टेप्स कंप्लीट होते हैं और अंत में प्रोपीन का कन्वर्जन हम ट्रायोल में कर लेते हैं। इसी का सेकंड पार्ट है अलाइल क्लोराइड की जब HOCl से रिएक्शन करवाई जाती है तो अलाइलिक क्लोराइड में जो पाई बॉन्ड है उन उसका ब्रेक होता है और HOCl के मॉलिक्यूल का मार्कोनिकॉफ एडिशन होके वन टू two three di halo type के अल्कोहलिक मॉलिक्यूल का कन्वर्जन होता है। फिर उसकी अगेन NaOH से रिएक्शन करवाई जाती है, जिससे दोनों NaCl के साथ निकलकर जो Cl हटते हैं वहीं पे टू OH ग्रुप आ जाने से ट्रायोल का निर्माण होता है। इस तरीके से ट्रायोल केमिकली उपरोक्त दोनों मेथड्स से बनाया जा सकता है। ट्रायोल की फिज़िकल प्रॉपर्टी का डिस्कशन अगर हम करें तो ट्रायोल एक तरीके का लिक्विड है जो कि कलरलेस होता है, स्मेल लेस होता है, लेकिन उसका टेस्ट बहुत ही स्वीट होता है, स्वीट टेस्ट कंटेनिंग होता है। अगर इसकी सॉल्युबिलिटी देखें तो ये वाटर, अल्कोहल और एसीटोन में सॉल्यूबल होता है, बट ईथर एंड क्लोरोफॉर्म में यह इनसॉल्यूबल होता है। ट्रायोल की केमिकल प्रॉपर्टीज़ को शो करने के लिए हम देखते हैं यहाँ पर ट्रायोल का एक स्ट्रक्चर जो मैंने यहाँ पे बनाया है उसमें दिख रहा है यहाँ पे जो three O H group present है उनमें से टू ओ एच ग्रुप जो कि अल्फ़ा कार्बन से एडेड है वो प्राइमरी वन डिग्री प्रकार के होते हैं और एक बीटा कार्बन से जो ओ एच अटैच हुए वह टू डिग्री यानी सेकेंडरी होता है। अर्थात यहाँ पे ग्लिसरॉल का जो मॉलिक्यूल है वो one degree as well as two degree दोनों टाइप की रिएक्शन शो करता है। ग्लिसरॉल की कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है जिसे हम वन बाय वन देखेंगे। जब ग्लिसरॉल की रिएक्शन हम सोडियम मेटल से करते हैं तो पहले one primary O H remove होता है और प्राइमरी ओ एच का एच रिमूव होता है बाय the N A और सोडियम मोनोसोडियम ग्लिसरेट बनता है। जब मोनोसोडियम ग्लिसरेट की अगेन सोडियम मेटल से रिएक्शन करते हैं तो उसका सेकंड जो प्राइमरी ओ एच है उसका भी एच रिमूव होता है और सोडियम मेटल के एंटर होने से डाई सोडियम ग्लिसरेट टाइप का मॉलिक्यूल बनता है। इससे इस सोडियम मेटल से जब हम ग्लिसरॉल की रिएक्शन करवाते हैं तो यह रिएक्शन यह दर्शाती है कि यहाँ पर दो प्राथमिक अर्थात one degree O H group present है। यहाँ पर बीटा कार्बन से जो ओ एच अटैच है उसका एच रिमूव नहीं होता, अर्थात ये रिएक्शन यह शो करती है जो कि one primary O H group की एसिडिटी ज़्यादा होती है इस रिएक्शन से यह दर्शाया जा सकता है। सेकेंड रिएक्शन है जब ग्लिसरॉल की रिएक्शन फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से करवाते हैं तो ग्लिसरॉल के तीनों OH ग्रुप का प्रतिस्थापन बाय the halogen हो जाता है और propane one two three trichloride type का प्रोडक्ट मुख्य उत्पाद के रूप में बनता है, फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड और HCl उप उत्पाद के रूप में प्राप्त होते हैं। जब हम ग्लिस इसकी तीसरी, इसी क्रम में तीसरी रिएक्शन है ग्लिसरॉल की रिएक्शन जब नाइट्रिक एसिड से करवाई जाती है, नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री, जिसके इलेक्ट्रोफिलिक और न्यूक्लियोफिलिक पार्ट होते हैं O H and N O two. जब हम इसकी रिएक्शन ग्लिसरॉल से करवाते हैं तो वाटर मॉलिक्यूल का निष्कासन होता है, अल्कोहल से H और एच एन ओ थ्री का O H as a form of water remove होता है और ग्लिसरल नाइट्रेट टाइप का एक उत्पाद बनता है जो कि अत्यंत ही विस्फोटक प्रकृति का होता है और यह हल्के से धक्के से ही विस्फोटिक होकर अगेन अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे कि carbon dioxide, water, nitrogen and oxygen. Glyceryl nitrite molecule dynamite बनाने में भी प्रयुक्त होता है। अगली रिएक्शन है इसी क्रम में डीहाइड्रेशन रिएक्शन। जब भी हम ग्लिसरॉल का डीहाइड्रेशन करते हैं तो यह डीहाइड्रेशन करने पर टू वाटर मॉलिक्यूल का निष्कासन होता है और एक बहुत ही अनस्टेबल मॉलिक्यूल बनता है जो तुरंत ही रीअरेंज होकर एक्राइल एल्डिहाइड जिसको, जिसको एक्रोलिन भी कहते हैं उसमें कन्वर्ट हो जाता है और यह एक्रोलिन अपनी बैड स्मेल से आइडेंटिफाई होता है। अतः यह रिएक्शन भी ग्लिसरॉल की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिएक्शन है जिसमें ग्लिसरॉल में present two O H group, three O H group का कंफर्मेशन करती है। Okay, thanks.